नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अब आप सभी का जीवन में बहुत बड़ी घटनाएं होने वाली हैं और यह घटना आपकी जिंदगी बदलकर रख देगी। यूं कहे तो आपका भाग्य ही चमक जाएगा। जी हां दोस्तों, अगले 24 घंटे में आपकी कुंडली में दो मायावी शक्तियां एक ऐसी योग का निर्माण कर रही हैं जिसका यदि आपने पूरी तरह से लाभ ले लिया तो आपकी जिंदगी में हर वह खुशी आ जाएगी। इसका अब तक आपने केवल सपना ही देखा था। ये दोस्तों है आपकी जिंदगी में हर तरफ बस एक ही जीत होगी। आपकी जीत का झंडा हर तरफ लहराएगा दोस्तों। आपके घर में, आपके परिवार में खुशियों की नदियां बही कि यह दोस्ती हम कह सकते हैं कि कल से आपका एक नया जीवन शुरू हो जाएगा। बस सिर्फ एक ही रहेगी। दोस्तों की आपको इस योग को अच्छी तरह से पहचाना है और हिंदू मायावी शक्तियों को भी अच्छी तरह से समझ लेना है। फिर कुछ ऐसे जरूरी कार्य होंगे जो आपको करना तो इन कार्यों की चमत्कारी शक्ति आपको इस योग का पूरा लाभ देगी और आपके जीवन में भरपूर कामयाबी और ईश्वर का आशीर्वाद शामिल हो जाएगा। यकीन मानिए कि आपके जीवन में ऐसा योग सिर्फ एक बार बना है और यह ऐसा अद्भुत योग है कि जीवन को पूरी तरह से बदलने की शक्ति रखता है। बस आपको इससे पहचाना आवश्यक है और कुछ जरूरी उपाय, यूं कहें कि कुछ जरूरी सावधानियां बरतना बहुत आवश्यक है। जैसे कि इलाज के साथ साथ हमें और हिज भी करना पड़ता है, तभी पूरा लाभ प्राप्त होता है। दवाइयां खा लेने से लाभ प्राप्त नहीं हो जाता। उसी प्रकार दोस्तों, जीवन में किसी भी प्रकार का योग बने, आपकी कुंडली, आपकी राशि में किसी भी प्रकार का योग हो, आपको तभी पहुंचा। उसके अनुकूल कुछ जरूरी कार्य करेंगे, सावधानियां बरतेंगे और उपाय ठीक करेंगे, अन्यथा आपके जीवन में अंश मात्र ही लाभ पहुंचाएगा। हो सकता है कि कोई फर्क आपके जीवन में आए ही ना और यूं ही गुजर जाए। दोस्तों, ऐसे बहुमूल्य समय कोई यूं ही नहीं करवा देना चाहिए। ऐसे समय में हमें इसका पूरा लाभ ले लेना चाहिए और पूरे जीवन को बदल डालना चाहिए। दोस्तों, बहुत ही किस्मत वाले होते हैं वह लोग जिन्हें अपने जीवन में हो रही घटनाओं का सही सही ज्ञान हासिल हो जाता है। कुछ लोग तो ऐसे तो भाग्यशाली है कि उनकी राशि में कौन से ग्रहों की कौन सी दशा चल रही है और कैसे उनके जीवन में परिवर्तन आ रहे हैं। उन्हें इस बात का कोई ज्ञान ही नहीं होता है और नतीजा यह होता है कि कई बार उम्मीदों के अनुसार तो लाभ प्राप्त होते हैं, उल्टा हनिया हनिया जीवन में शामिल होती हैं, क्योंकि उनके कार्य ग्रहों की दशा चाल के अनुकूल नहीं होते हैं। तो आपको इस वीडियो के माध्यम से हम जो बहुमूल्य ज्ञान देने जा रहे हैं, उस ज्ञान का एक एक पल आपके लिए बेहद आवश्यक है और आपके लिए एक अमृत के समान है। इस वीडियो को आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। शुरू से लेकर अंत तक वीडियो में बताई गई हर एक बात को बारीकी से समझना है। दोस्तों, हम बहुत ही मेहनत करने के बाद, सही आकलन करने के बाद आपके लिए सर्वोत्तम ज्योतिषीय वीडियो लेकर आते हैं, ध्यान लेकर आते हैं। अब यदि आप ऐसे में वीडियो पूरा नहीं देखेंगे, आधा अधूरा वीडियो देखकर ही छोड़ देंगे, आपके लिए ही यह बहुत ही दुर्भाग्यशाली होगा, क्योंकि ज्ञान के ना होने से ज्यादा खतरनाक है अधूरा ज्ञान होना, क्योंकि यह आपको अंधा बना देता है और आपसे ऐसी ऐसी गलतियां करवा देता है, फिर आपके सामने कोई भी रास्ता बाकी नहीं रह जाता, सिर्फ नाकामयाबी ही आपको हासिल होती है। जैसे कि अभिमन्यु को चक्रव्यूह का अधूरा ज्ञान होने की वजह से उससे बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं सूझा और अंत में उसे मृत्यु का शिकार मरना पड़ा। तो दोस्तों, आपको ज्ञान पूरा लेना है, वीडियो पूरा देखना है, बस यही एक है, तभी आपका बदल जाएगा। उम्मीद है आप हमारी बातों को अच्छी तरह से समझ चुके होंगे। चलिए दोस्तों, बिना समय गंवाए आज के इस बेहद महत्वपूर्ण सजीवन बूटी के समान वीडियो को प्रारंभ करते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे एक निवेदन है कि आप पूरे भक्तिभाव से, पूरी श्रद्धा के साथ मां काली को याद करते हुए कमेंट में जय मां काली कृपा करो 3 बार लिखना। दोस्तों, माता की कृपा और आशीर्वाद के बिना कुछ भी संभव नहीं है। बिना शक्ति के शिव भी सबके समान है, तो एक मामूली इंसान की तो हैसियत ही क्या है, उसे तो हर पल मां की शक्ति की आवश्यकता है, कृपा और आशीर्वाद की आवश्यकता है। तो आपको भी बस यह कार्य सबसे पहले करना है, तभी हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे और हमारा मानना है कि तभी आपके जीवन में किसी प्रकार का बदलाव आएगा। तो बिल्कुल भी संकोच ना करें, कमेंट में एक नहीं तीन तीन बार लिखें जय मां काली कृपा करो, ताकि आपको भरपूर कृपा प्राप्त होगी। इन वीडियो शुरू करने से पहले हम आप सभी से एक महत्वपूर्ण बात करना चाहते हैं कि हम आप सभी के लिए अच्छे से जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। बहुत छानबीन करने की बात आप सभी के लिए हम बहुत अच्छे अच्छे जानकारियां लेकर आते हैं, जो कि आप सभी के जीवन के लिए बहुत ही जरूरी होता है। और दोस्तों, इन सभी के लिए हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं, बस हम इतना चाहते कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं, जिनमें आपको एक रुपया भी नहीं लगेगा। बस इतना हमारा आप सभी से हाथ जोड़कर प्रार्थना है, निवेदन है। तो हमारा भावना को जरूर समझिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इससे आप हमारा लाखों करोड़ों का मनोबल बढ़ाएंगे और आपके लिए यह बिल्कुल ही फ्री है। हम आपको बता दें कि आपके जीवन में पिछले लंबे समय से संघर्ष का एक ऐसा सिलसिला चला आ रहा है जो टूटने का नाम ही नहीं लेता है।
आप बहुत मेहनत करती हैं, दिन रात प्रयास करते हैं। कई बार आप चिंताओं में भी डूब जाते हैं, लेकिन चाह कर भी आप अपना कामयाबी को, परेशानियों को रोक नहीं पाते हैं। आपकी हर एक मेहनत और प्रयास बेकार हो जाता है, निष्फल हो जाता। तो दोस्तों, अब सालों साल की है तपस्या आपकी हल होने जा रही है। भगवान के घर देर है, लेकिन अंधेर नहीं है। अब आपकी इसी मेहनत और कठिन परिश्रम का आपको सही परिणाम प्राप्त होने जा रहा है। इस विशेष मायावी ग्रही योग के आधार पर आपको समझना आवश्यक है। एक करना क्या है दोस्तों, जब तक आप अपने जीवन का अपनी राशि और कुंडली का सही आकलन नहीं करेंगे, तब तक आप समझ ही नहीं पाएंगे कि आपके जीवन में आखिर चल क्या रहा है। आपके नियंत्रण से चीजें बाहर क्यों हो जाती हैं, क्यों आप सब कुछ सही होते हुए भी नाकामयाब हो जाती हैं। कई जगह आपको अब मान भी सहना पड़ता है और मैं भी धोखा आपको मिलता है। हालांकि दोस्तों, पिछले कुछ समय से ऐसा हुआ है, ज्योतिष पर और अध्यात्म पर थोड़ा थोड़ा विश्वास अवश्य जगह है। अब आपने ईश्वर की पूजा आराधना में भी अच्छी तरह से मन लगाना प्रारंभ कर दिया है और ज्योतिष शास्त्र में कही गई बातों का, यानी कि अपनी राशि और कुंडली पर भी नजर बनाना शुरू कर दिया है, जो कि बहुत ही अच्छा संकेत है। अब आपके जीवन में निश्चित तौर पर बदलाव आएंगे। दोस्तों, हम अपनी पिछले कई वीडियो में आपको बेहद ही जरूरी उपाय, जो कि हर हालत में आपको करनी ही चाहिए, पीने से बेहद ही जरूरी उपाय आपको बताते चले आ रहे हैं। लेकिन होता यह है दोस्तों की यात्रा भाई को सुनकर भी नजरअंदाज कर देते हैं, पर ध्यान नहीं देते हैं, या फिर आप ऑफिस सुनते भी हैं, अच्छी तरह से नहीं सुनते, तो उन उपायों का आप सही लाभ नहीं ले पाते हैं। तो आप चिंता ना करें, हम वीडियो के अंत में आपको उन तीन जरूरी उपायों के बारे में भी अवश्य बताएंगे। तो आपके जीवन काल में अभी जो समय चल रहा है उसके अनुसार आपको कुछ सावधानियां बरतने की भी आवश्यकता रहेगी। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आपको थोड़ी-थोड़ी सफलताएं हासिल हो रही हैं, लेकिन आप किस सत्र भी सतर्क होते जा रहे हैं और हमेशा आपके जीवन पर नजर बनाए रखते हैं। दोस्तों, यकीन मानिए कि आपकी सत्तू इंतजार कर रही है कि कब आप खाएंगे, कब आप परेशान होंगे और उनके जीवन में आनंद आएगा। दोस्तों, आपको परेशान देखकर आपके साथ जो बेहद प्रसन्न होते हैं, लेकिन अभी उनके दिल को सुकून हासिल नहीं हो रहा है, क्योंकि आपने अपनी मेहनत के दम पर धीरे धीरे कामयाबी हासिल करना प्रारंभ कर दिया है। फिर भी अभी जो समय चल रहा है, जो ग्रहों की दशा चल रही है, अनुसार आपको अपनी संगति पर ध्यान देने की आवश्यकता है। आपके आसपास के लोगों में ही आपकी सत्र छुपे हुए हैं। ऐसे लोग चुके हैं जो आपका किसी भी कीमत पर अच्छा देख नहीं सकते हैं, आपके खिलाफ षड्यंत्र रचते रहते हैं। दोस्तों, गलत संगति यह गलत इंसान के चुनाव की वजह से, उसका साथ देने की वजह से आपको अपमानित होना पड़ सकता है। दोस्तों की नकारात्मक लोगों से बिल्कुल ही दूरी बनाकर रखें। ऐसे लोग आपकी सकारात्मक ऊर्जा को चूस जाते हैं, आपको पूरी तरह से नकारात्मक बना देते हैं। कभी-कभी ऐसा आपने नोट भी किया होगा। दोस्तों, कोई ऐसे इंसान हैं आपके आसपास जिनके साथ यदि आप एक आध घंटा भी समय बिता लेते हैं तो आपके शरीर में एक अजीब सी थकावट, एक अजीब सी नकारात्मकता का वास हो जाता है और आपको ऐसा लगने लगता है जैसे आपने बहुत अधिक मेहनत कर ली है और आपका मनोबल भी गिर जाता है या नहीं, आप थके हुए और नकारात्मक इंसान बन जाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि वह इंसान स्वयं इतना नकारात्मक है तो वह आपको बुरी तरह से प्रभावित कर देता है ना। दोस्तों, ऐसे समय में आपको थोड़ा सा भावनात्मक तौर पर भी कमजोरी का एहसास होगा। आपको ऐसा लगेगा जैसे कि कोई आपसे प्रेम नहीं करता है, आप पर ध्यान नहीं दे रहा है और आपकी बातों का कोई महत्व ही नहीं है। ये दोस्तों, लेकिन आप चिंता ना करिए, ये केवल आपकी मानसिक उथल-पुथल का नतीजा है, आपके मन की नकारात्मकता है। असल में ऐसा कुछ भी नहीं है। कुछ लोग इस संसार में ऐसे भी हैं जो आपसे बेहद प्रेम करते हैं, आपके लिए ही जीते और मरते हैं। बस आप उनको ही कभी-कभी चोटिल कर देते हैं। अपनी कठोर बातों से और अपने दिल को चुभने वाली बातों की वजह से उन लोगों को ही आप दुखी कर देते हैं, उनका मन खराब कर देते हैं। इससे भी आपसे बहुत अधिक नकारात्मक हो जाते हैं, आपकी ऊर्जा समाप्त हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, आपकी एक बहुत बड़ी कमी है, यह है कि आप कभी भी सही तरह से अपनी ओर कबीर पता नहीं लगा पाते हैं। आप हमेशा गलत इंसान को ही चुनते हैं और धोखा खा जाते हैं जो आपसे प्रेम करते हैं। वही आपको अपनी शत्रु समझ में आते हैं। आप उनसे अक्सर लड़ झगड़ लेते हैं, उनका मन खराब कर देते हैं, उनका अपमान भी कर देते हैं और जो आपके साथ वह जो आपकी चमचागिरी करते हैं, आपके बारे में अच्छी अच्छी बातें बोलते हैं, भी लोग आपको अच्छी लगती है, लेकिन भी असल में आपको दुखी नहीं देख सकते हैं। वही आपके शत्रु हैं, लेकिन आप उनका साथ देते हो। फिर बाद में आपको धोखा हासिल होता है तो थोड़ा सा आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। दोस्तों, आपकी यात्राओं का योग बन रहा है।
किसी प्रकार की यात्रा होगी, लेकिन एक यात्रा ऐसी होगी जो कि आपके लिए बिल्कुल ही बेकार साबित होगी। आप जैसा सोचकर इस यात्रा के लिए जाएंगे वह सब कुछ भी आपको हंसी नहीं होगा और यह एक प्रकार की व्यापारी की यात्रा होगी। इसमें आपको बिल्कुल भी लाभ हासिल नहीं होगा, तो जरा ध्यान देना है आपको कि अगले 24 में यदि आपकी कोई व्यापारिक यात्रा होती है उसका थोड़ा ठीक से आकलन कर लेना है। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी यात्रा भी हो जाए, समय भी खराब हो जाए और आपको कुछ भी हासिल ना। दोस्तों, अनैतिक कार्यों की तरफ भी आपका थोड़ा रुझान हो सकता है। गलत कार्यों की तरह से जुआ, शराब, किसी अन्य प्रकार के अनैतिक गतिविधि में भी आपका मन लग सकता है, लेकिन आपको वहां जाना नहीं है। अपने आप को रोक लेना है। अपने शुभ चिंतक यानी कि जो आपसे अत्यधिक प्रेम करते हैं, आपके लिए हमेशा अच्छी सलाह देते हैं। ऐसे लोगों को पहचान कर इन लोगों का सही सम्मान करना है और इनकी बातों को आपको बहुत गंभीरता से लेना है। यह आपके बारे में अच्छी बातें बोलेंगे। बात धन संबंधी कर लेते हैं। दोस्तों, सौ रुपए पैसे को लेकर दोस्तों आपको थोड़ा सा गंभीर होने की आवश्यकता है। उधार भूल कर भी किसी को नहीं देना है और यदि मजबूरी हो जाती है कि उधार देना ही है, अच्छी तरह से मजबूती के साथ उधार देना है। आदमी को चेक कर लेना है कि जिस आदमी को हम उधार दे रहे हैं वही आदमी है कि नहीं है। पिछली बार उसने आपके साथ कैसा व्यवहार किया था। एक दोस्त कुछ सामान दे दिया तो ठीक है, लेकिन यदि आप निश्चित तौर पर आपका रुपया फंस जाएगा, आपको वापस मिलेगा नहीं। दोस्तों, अगर आपको किसी बड़ी निवेश की ओर भी अगले तीन दिनों तक नहीं जाना है, क्योंकि कोई बड़ा निवेश यदि आपने बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कर दिया या अगले तीन दिनों में कर दिया तो निश्चित तौर पर आपको बहुत बड़ा घाटा होगा। आपका पैसा पूरा तरीके से रुक जाएगा और आपको कई प्रकार की मानसिक बीमारी भी होंगे। लेकिन इसके विपरीत दोस्तों, यदि आपके दाम्पत्य जीवन की अपनी जीवन की बात की जाए तो यह समय यानी अगले तीन दिनों का समय अपने प्रेमी के साथ बहुत अच्छा बीतेगा। आपको बहुत ही अच्छा समय बिताने का अवसर प्राप्त होगा। पति पत्नी के बीच संबंध बेहद मधुर हो जाएंगे, एक दूसरे का प्रिय इतना अधिक हो जाएगा कि जीवन में आनंद ही आनंद महसूस होगा के लिए कई प्रकार की खबरें सुनाई देंगी और आपस में प्रेम संबंध मजबूत होगा। फिर भी दोस्तों, हम आपको बता दें कि आप कैसे इंसान हैं तो दूसरों के द्वारा कही गई बातों पर बहुत जल्दी भरोसा कर लेते हैं। इसलिए अपने प्रेम संबंध में तीसरे व्यक्ति को किसी भी प्रकार से महत्व ना दें, उसकी बातों को बिल्कुल भी गंभीरता से ना लें। इसी प्रकार दोस्तों, यदि आपके काम धंधा व्यापार की बात की जाए तो जो नौकरी पेशा लोग हैं उन्हें कार्यस्थल पर मेहनत तो बहुत अधिक करनी पड़ेगी, लेकिन उन्हें मेहनत के अनुसार फल भी प्राप्त होगा। उच्च अधिकारियों से सम्मान प्राप्त होगा और उनके सहयोगी उसे भी उन्हें भरपूर सहयोग प्राप्त होगा।
लेकिन आपके कार्यस्थल पर कुछ छुपे हुए आपके विरोधी हैं जो आपसे जल्दी भी है। वह भी आपके खिलाफ षड्यंत्र रचने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन उनका हर एक षड्यंत्र निष्फल हो जाएगा और आप पूरी कामयाबी के साथ अपने कार्यस्थल पर अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करेंगे। दोस्तों, आप अपने जानकारियों का दिल जीतने के लिए अपने काम पर ध्यान देना है। आपके काम से ही आपको सम्मान प्राप्त होगा। अपने कार्यस्थल पर किसी पर भी अंधविश्वास ना करें। कोई भी आपका पूरी तरह से सगा नहीं है। इसके पीछे आपके लोग बुराइयां करते हैं, क्योंकि आपके कार्य करने की क्षमता अद्भुत है। आपका व्यक्तित्व बड़ा ही अद्भुत है। लोग आपसे जलते हैं। इसी प्रकार दोस्तों, व्यापारिक दृष्टि से यह समय उत्तम है। आपको व्यापारिक लाभ होंगे। आपकी बिक्री बगैर अच्छी होगी। आपका रुका हुआ धन भी आपको प्राप्त हो जाएगा। कार्यस्थल पर थोड़ी बहुत व्यापार से जुड़ी हुई समस्याएं अवश्य आएंगे, लेकिन उनके समाधान आसानी से निकालने के अपने व्यापारिक स्थल पर किसी भी प्रकार की बड़ी फेरबदल की कोई भी आवश्यकता नहीं है। अगले तीन दिनों तक कोई भी बड़ा फेरबदल ना करें। सबसे महत्वपूर्ण बात स्टाफ है कि आपने व्यापार से जुड़ी हुई योजनाओं को, यानी भविष्य में आप क्या करने वाले हैं, इन बातों को पूर्ण रूप से गुप्त रखें। किसी को भी बिल्कुल भी ना बताएं। इस विषय पर कितना अद्भुत रखेंगे, उतना ही आपको सर्वोत्तम परिणाम प्राप्त होंगे। लेकिन दोस्तों, यदि आप किसी नए व्यापार को करने के बारे में सोच रहे हैं तो अगले तीन दिनों तक आप किसी भी नए व्यापार की भूमिका न बनाएं। आगे ना बढ़े, मन में सोचते बच रहे, लेकिन कार्य को आगे बढ़ाने की कोशिश न करें, अन्यथा आपका नुकसान हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, अपने परिवार पर भी आपको ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। घर के बड़े बुजुर्गों के साथ कुछ समय बिताना चाहिए। खास तौर से अपने माता-पिता के साथ आपको समय बिताना चाहिए और उनसे अपने काम धंधे को और अपने जीवन को लेकर चर्चाएं करनी चाहिए। जो भी सलाह वह आपको देंगे वह आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होगी। दोस्तों, क्योंकि हम आपको बता दें कि ज्योतिष के अनुसार सबसे शक्तिशाली ग्रह है। यह ग्रहों का राजा सूर्य होता है और दूसरा शक्तिशाली ग्रह चांद होता है। और हमारे घर में जो मेरे पिता होते हैं उन्हें सूर्य माना जाता है और माता को चांद माना जाता है। यानी कि अपनी कुंडली के सबसे मजबूत ग्रह आपके घर में ही मौजूद होते हैं। यदि आप अपने माता-पिता का सम्मान करते हैं और उन्हें खुश कर देते हैं तो आपकी सूर्य और चंद्र अपने आप प्रसन्न हो जाते हैं और आपके लिए शुभ फल देना प्रारंभ कर देते हैं। संतान को लेकर भी थोड़ा सा आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। संतान की संगति पर आपको नजर रखना है और गलत संगति में पढ़ने वाली संतान के लिए थोड़ा सतर्क रहें। उसकी गलत संगत को उससे करवा दें और उसे दूर कर देंगे। सबसे अन्यथा आपको भविष्य में आपकी संतान बहुत बड़ी परेशानी में डाल सकती है।
स्वास्थ्य की अगर बात करें तो मौसम से संबंधित रोग आपको परेशान कर सकते हैं। ईट से जुड़े लोग भी आपको परेशान कर सकते हैं। खान पान को लेकर थोड़ी सी सतर्कता बरतें और मौसम से भी थोड़ा सा सतर्क रहें। लापरवाही के साथ यदि आप खान पान करेंगे तो निश्चित तौर पर आपको पेट संक्रमण और ईट से ही जुड़ी अन्य प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, आप स्वाद के मामले में थोड़ी सी लापरवाही कर जाते हैं और जो चीजें आपको अच्छी लगती हैं आप जरूर से ज्यादा खा जाते हैं, फिर आप यह भी परवाह नहीं करती हैं यह स्वास्थ्य के लिए अच्छी है या बुरी। हालाँकि दोस्तों, आप इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि कौन सी चीज है आपके लिए स्वास्थ्यवर्धक है और कौन सी आपके लिए स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। फिर भी आप कभी-कभी स्वार्थ के चक्कर में गलत चीजों को भी खा जाते हैं। इसी वजह से आपको पेट से जुड़े लोग अक्सर परेशान करते रहते हैं। जी हां दोस्तों, थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता है। यदि आपका कोई विवाद चल रहा है, किसी से कोई झगड़ा या फिर किसी प्रकार की कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा है, तो दोस्तों उसमें अड़चनें आएंगी, में रुकावटें आएंगी और कुछ विशेष परिस्थितियों का निर्माण होगा जो आपको मानसिक पीड़ा देगा और आपका धन भी खर्च कराएगा। इसमें दोस्तों आपको थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता है कि दोस्तों किसी पर भी आप अंधविश्वास नहीं करना है। आपके अपनों में ही आपके शत्रु चुके हैं, आपसे जलने वाले चुके हैं। दोस्तों, हम आपको इसलिए कई वीडियो में बताते चले आ रहे हैं, आपकी राशि में जो लोग हैं उन लोगों के जितने मित्र होते हैं उससे कहीं अधिक उनके शत्रु होते हैं। लेकिन डराने वाली बात यह है कि आपके सचिव कभी भी आपके सामने खुलकर नहीं आएंगे और आएंगे भी तो आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि आपका गिफ्ट तो बहुत शक्तिशाली है, तो जब भी आप पर हमला करेंगे, चोट करेंगे, छुप कर ही करेंगे। दोस्तों, अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि वह कौन सी दो मायावती हैं जिन्होंने एक अद्भुत योग का निर्माण किया है और आपको अद्भुत कामयाबी हासिल होने वाली है। यह दोस्त ध्यान से सुने, यह जो योग बन रहा है यह योग कहलाता है और इस युग में जहां तक जो भी कार्य करता है उसे भरपूर कामयाबी मिलती है और उसका जीवन में सफलता का मार्ग खुल जाता है। दोस्तों, ग्रहों की चाल कुछ इस प्रकार से आपकी कुंडली में हो रही है, बन रही है, युग निर्माण हो रहा है और इस योग का प्रभाव अगले 24 घंटों तक रहने वाला है। हालांकि इसके बाद भी इसका प्रभाव अवश्य रहेगा, अगले 7 से 8 दिनों तक रहेगा, लेकिन वह फिर धीमा होगा।
दोस्तों, लेकिन इसका सर्वोच्च प्रभाव अगले 24 घंटों में आपके जीवन में देखा जाएगा। दोस्तों, ध्यान से सुने, आप इसकी आहट पहले से ही महसूस होने लगी है और आपके जीवन में धीमे धीमे कामयाबी या प्राप्त होना शुरू हो गई है। आपको शुभ समाचार मिलने शुरू हो चुके हैं। कोई भी योग अचानक से नहीं बन जाता है, आने में समय लगता है। धीरे धीरे वह उच्च स्तर होता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे भाई ढलान पर जाता है और समाप्त हो जाता है। तो अब उच्च स्तर समय अगले 24 घंटों में आने जा रहा है। दोस्तों, से तो आप ध्यान से सुने कि आपको करना क्या है। इस योग का सर्वोत्तम लाभ लेने के लिए आपको हनुमान जी की शरण में जाना होगा, क्योंकि हनुमान जी सूर्य को अपना गुरु मानते हैं और सूर्य देवता हनुमान जी के गुरु हैं। अभी तो जब हनुमान जी की शरण में आप जाएंगे तो सूर्य देव जो आपके जीवन में सर्वोत्तम प्रभा आपको लाभ देने के लिए तैयार बैठे हैं, अगले 24 घंटों में विजय योग का निर्माण कर रहे हैं, आपके लिए सर्वोत्तम प्रभावशाली होंगे। तो आपको करना है यह है कि अगले 7 दिनों तक शाम के समय हनुमान जी के मंदिर जाना है और आटे से बने हुए गाय के घी से दीपक जलाना है और एक नहीं, आपको 7 दीपक जलाने हैं। अगले 7 दिनों तक आपको 7 हनुमान जी के सामने जलाने हैं और हनुमान चालीसा का पाठ करना है। साथ ही साथ बजरंग बाण का पाठ करना ना भूले और अपने जीवन के बारे में जो भी आपको बताना है, कहना है, हनुमान जी को अपने परिवार का ही सदस्य मानकर सारी बातें खुलकर बता दी नहीं है। बस दोस्तों, इतने से ही आपका तारीख हो जाएगा। एक और कार्य आपको करना है कि अगले 7 दिनों तक नियमित तौर पर आपको सूर्य को अर्घ देना है और सूर्य को अर्घ्य देते समय AUM घृणि सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप अवश्य करते चलना है और सूर्य को अर्घ देने वाले जल में आपको थोड़ा सा गुड़ और काले तिल अवश्य मिला लेना है। दोस्तों, यह बेहद शक्तिशाली और सर्वोत्तम उपाय है। इन उपायों को करने से आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाएगी और इस उद्योग का आपको पूरा लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों, आप ही उपायों को अच्छी तरह से समझ लें और इन्हें अपने जीवन में शामिल करो। अगले 7 दिनों तक भूल कर भी न करें। इन उपायों का तो पूरा का पूरा अपने जीवन में आजमाते रहे और आप देखेंगे कि परिवर्तन आपकी आंखों के सामने होते चले जाएंगे और ऐसी ऐसी खबरें और समाचार आपको प्राप्त होंगे जिनके बारे में आपने सपने में भी कभी सोचा नहीं होगा। उम्मीद है कि जो जानकारी हमने आपको दी है उसे आपने अच्छी तरह से समझ लिया है, जान लिया है और उसे आपको कैसे उपयोग करना है यह भी आप समझ चुके हैं। इसी के साथ साथ आज के समय में पूरे भक्तिभाव के साथ जय मां काली जय बजरंगबली अवश्य लिखें और बजरंगबली की कृपा आपको प्राप्त होगी और हम भी मां काली प्रार्थना करेंगे कि आपके जीवन को सुंदर और मनोरम पाला है। इसी के साथ साथ आज किस वीडियो विराम देते हैं। अगले ज्ञानवर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता की।